नमस्कार गाइस, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है। गुड मॉर्निंग। बात करेंगे आज सेंसेक्स की एक्सपायरी है, NIFTY BANKNIFTY कौन से लेवल्स पे हमें ट्रेड करना है, जब मार्केट 9 बजे ओपन होगा तो हमें कौन से लेवल्स पे ज़्यादा ध्यान रखना है, इंडिया विक्स क्या कहेगा, crude oil, F I D I data, global market, Dow Jones कहाँ क्लोज हुआ, सारी चीज़ें डिस्कशन करेंगे। मैं चाहता हूँ गाइस कि 8 बजे से पहले आपके पास वीडियो पहुँच जाए और आप एवरी डे एक अच्छा प्रॉफिटेबल ट्रेड बनाओ as per this levels. So guys start करते हैं सबसे पहले NIFTY से। तो गाइस NIFTY में यहाँ पे कल मार्केट ओपन होता है साइडवेज। आपको मैंने परसों भी बोला था कि भैया बीटीएसटी प्लान नहीं कर सकते, मैं तो नहीं कर सकता बीटीएसटी प्लान, परसों भी बोला था और आपने देखा भी था कि मार्केट यहीं पे ओपन होता है और यहीं पे ओपन होने के बाद गाइस मार्केट आफ्टर 15 मिनट बाद में मार्केट एक छोटा सा रिवर्सल दिया, डाउन साइड दिया मूवमेंट, और हमने ये ट्रेड प्लान भी किया था। उसके बाद मार्केट एक तुरंत रिवर्सल किया और फिर मार्केट एक पूरा साइडवेज हो गया। जैसे कि परसों आपका वेनसडे को BANKNIFTY ने किया साइडवेज मूवमेंट, वैसे ही कल NIFTY ने मूवमेंट कर दिया। आज है सेंसेक्स की एक्सपायरी। आज गाइस फ्राइडे है, फ्राइडे मतलब गेम चेंजिंग डे होता है, फ्राइडे मतलब गेम चेंजिंग डे कि आज मार्केट में क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि भैया डाउ जोन्स कहाँ क्लोज हुआ है। यूएस मार्केट में डाउ जोन्स भी एक साइडवेज क्लोजिंग हुआ है। ओके, क्रूड ऑयल यहाँ पे आपको कल लेवल्स भेज दिए थे। क्रूड ऑयल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे क्लोज हुआ है 5900 पे, एंड बीटीसी बिटकॉइन 67 पे अगेन वापस अगेन हाई पे जाने की कोशिश कर रहा है, अपसाइड मूवमेंट है इसका, ठीक है। गोल्ड की बात करता हूँ तो गाइस गोल्ड ने एक जो अच्छा रिवर्सल दिया था यहाँ पे टॉप से, यहाँ पे हेड एंड शोल्डर का रिवर्सल दिया था, आपको ये भेजा था, कैप्चर किया था हमने। उसके बाद धीरे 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 अपसाइड जा रहा है, अभी साइडवेज है। गोल्ड में भी अपॉर्चुनिटी आएगी, मज़ेदार अपॉर्चुनिटी आएगी, लेकिन वेट करना पड़ता है। तो अब सबसे पहले बात करेंगे गाइस डीआईआई और एफआईआई डाटा की। डीआईआई वाले बाइंग करके गए हैं 3620 करोड़ की, एफआईआई वाले आज थोड़े भारी पड़ चुके हैं, 5000 करोड़ की सेलिंग दिख रही है। मतलब कि यहाँ पे प्लस और माइनस इनको करता हूँ ना, तो यहाँ पे 1450 1450 करोड़ की सेलिंग दिख रही है। एफआईआई वाले भारी पड़ रहे हैं गाइस, डीआई वाले बेच रहे हैं, एफआईआई वाले डीआई वाले खरीद रहे हैं, एफआईआई वाले बेच रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर बहुत ज़्यादा है। तो आज फ्राइडे है गाइस, आज फ्राइडे है, तो एफआईआई और डीआई के डाटा को देख के क्या हो सकता है। तो गाइस पहली कैंडल आपकी बेरिश बन सकती है इस तरह से, पहली कैंडल इस तरह से बेरिश बन, बन सकती है। अगर साइडवेज गैप डाउन हो जाता है तो, तो ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, simple. Okay, market global market देख लेते हैं। ग्लोबल मार्केट डाउ फ्यूचर्स 5 पॉइंट ओनली साइडवेज चल रहा है। European market sideways bullish close हो गया है। गिफ्ट NIFTY आपका चौबीस चार सौ सैंतालीस पे चल रहा है। मार्केट कहाँ पे अपना ओपन हो सकता है, लेट्स सी। तो अब हम बात करेंगे गाइस कि NIFTY, जैसे कि कल मैंने बोला था कि NIFTY ओपन होगा इस डब्बे के बीच के अंदर, डब्बे के बीच के अंदर एक साइडवेज ओपनिंग करेगा। कल जैसी जैसा मार्केट ने कल ओपनिंग किया वैसे ही ओपनिंग करेगा। हमें प्लान क्या करना, इस डब्बे में टेंशन फ्री हो जाओ, कहीं पे भी ओपन हो रहा है घबराओ मत। याद रखिएगा जैसा NIFTY चलेगा वैसा ही आपका सेंसेक्स चलेगा, वैसा BANKNIFTY चलेगा, वैसा फिन NIFTY चलेगा, वैसा ही आपका बैंकेक्स चलेगा। इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कल की गाइस कि देखो सेंसेक्स और NIFTY तो नेगेटिव था साइडवेज, लेकिन BANKNIFTY थोड़ा बुलिश था, फिन NIFTY बुलिश था, बैंकेक्स बुलिश था। तो इसी के चलते हुए पहली बात तो मार्केट में थोड़ा धर्म संकट तो था ही, लेकिन इसी के चलते हुए हमने कुछ बीटीएसटी का प्लान नहीं किया। और आज फ्राइडे है, आज का डे, आज का एडवांस तीन बजे का वीडियो ज़रूर देखना। और याद रखिएगा गाइस, ये जो टेलीग्राम चैनल है यहाँ पे आपको पहले ही हर एक चीज़ मिल जाती है। ये जो टेलीग्राम चैनल है ना, ये देखो तीन बजे ही वीडियो बना के मैंने बता दिया था, बीटीएसटी का भी बता दिया था कि भाई बीटीएसटी आज नहीं ले सकते। अगेन हर एक चीज़ का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है आपको, आप ज्वाइन कर सकते हो। This is for fully educational support guys. ये आपका लिंक यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल पे सर्च करके तो आप नहीं ज्वाइन कर सकते। मेरे यूट्यूब अभी जो वीडियो देख रहे हो उसके नीचे लिंक है, वहीं से ही आप ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं लाइव आता हूँ यहाँ पे पूरे दिन आपको सपोर्ट मिलता है, लेवल्स वगैरह हर एक चीज़ यहाँ पे आपको एवरी डे मिलती रहती है। ओके गाइस, बात करते हैं वापस NIFTY की। तो NIFTY में अपना जब तक ये चौबीस चार सौ पचास का लेवल टूटेगा तो पहला जो टारगेट रहेगा गाइस चौबीस पाँच सौ का, दूसरा सीधा टारगेट अपना रहेगा चौबीस छः सौ का, चौबीस छः सौ का। ये अपसाइड का मूवमेंट है NIFTY का, बहुत ही कुछ अच्छा बुलिश मूवमेंट हो गया तो हम 200 ईएमए पे जा सकते हैं। जो आपको दिख रहा है अपसाइड के लिए एक ढाई सौ पॉइंट की रैली दिख रही है। अगर यहाँ पे चौबीस चार सौ पचास का लेवल टूटेगा तो पहला टारगेट चौबीस पाँच सौ का ही रहेगा। चौबीस पाँच सौ टूटेगा तो पहला टारगेट चौबीस छः सौ ही रहेगा, याद रखिएगा। तो ये धीरे धीरे सौ सौ पॉइंट का एक लेवल्स दिख रहे हैं मुझे। तो इस चीज़ को, क्योंकि मार्केट यहाँ से भी रिवर्सल हो सकता है, यहाँ से भी हो सकता है, तो ये रिवर्सल कहीं से भी हो सकता है, इस चीज़ को थोड़ा एक्टिव रहना पड़ेगा। वैसे मैं तो हूँ ही आपके साथ। डाउन साइड चौबीस हज़ार तीन सौ पचास का लेवल टूटता है तो हम डाउन साइड प्लान करेंगे। जैसे कल मैंने आपको बोल ही दिया था कि चौबीस चार सौ का भैया लेवल टूटेगा तो हम डाउन जाएंगे, वैसे ही चौबीस चार सौ का लेवल टूटेगा तो चौबीस तीन सौ, चौबीस दो सौ अपना इंपॉर्टेंट पावरफुल सपोर्ट है। तो ये अपने को डाउन साइड मूवमेंट नज़र आ रहा है, डाउन साइड के लिए ये लेवल्स रहेंगी। बात करते हैं BANKNIFTY की। BANKNIFTY के अंदर गाइस मैं सब कुछ रिमूव करता हूँ ना, तो सिंपल सादा एक चीज़ दिखाई दे रही है कि BANKNIFTY अभी ना थोड़ा सा बुलिश हो चुका है।
ठीक है, बुलिश हो चुका है। क्लोजिंग जो दी है वो इक्यावन हज़ार पाँच सौ पैंसठ के आसपास, इक्यावन हज़ार पाँच सौ तीस पे दी है, ठीक है ना। यहाँ पे क्लोजिंग दिखा रहा है इक्यावन पाँच सौ पैंसठ, अंदर दिखा रहा है इकतीस। अगर ये कल का हाई तोड़ देता है, कल का हाई तोड़ देता है, इसके साथ देखो गाइस 200 EMA को भी ब्रेक करना पड़ेगा, है ना, ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी तभी मार्केट में मूवमेंट होगा। अब देखिए बावन हज़ार का यहाँ पे ना गाइस पावरफुल सेलिंग है, बावन हज़ार दो सौ पे भी पावरफुल सेलिंग है, तो ध्यान रखिएगा। BANKNIFTY ना थोड़ा धर्म संकट में आएगा इस बावन हज़ार अपना इक्यावन हज़ार दो सौ का पावरफुल सपोर्ट नज़र आ रहा है, इक्यावन हज़ार का सपोर्ट आ रहा है। तो ये क्या है ना, ग्रीन ग्रीन मतलब यहाँ पे बायर्स हैं और रेड रेड यहाँ पे सेलर्स है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। साथ ही HDFC बैंक और ICICI बैंक को देखना ज़रूरी है। ICICI फुल्ली साइडवेज है, HDFC थोड़ा नेगेटिव है, साइडवेज फुल्ली क्लोज हुआ है क्योंकि ये डेढ़ बजे के बाद पूरा साइडवेज हो गया था। जो चीज़ है guys mid cap Nifty, mid cap Nifty पूरा साइडवेज हो गया, पिछले दो दिन में यहीं से ही घूम रहा है। हो सकता है मंडे इसकी एक्सपायरी है तो कुछ बड़ा मूवमेंट कर दे, इस लेवल्स को ब्रेक होगा तो ये हम कुछ प्लान करेंगे। पर बात करते हैं सेंसेक्स की, जिसकी एक आज एक्सपायरी गाइस, जैसा NIFTY चलेगा वैसा ही सेंसेक्स चलेगा, इन्हीं लेवल्स पे हम ट्रेड का प्लान रखेंगे। इस चीज़ को गाइस ध्यान रखिएगा, ओवर ट्रेड नहीं करना है। आज फ्राइडे है, आज ट्रेड नहीं करोगे तो भी चलेगा, लेकिन ओवर ट्रेड नहीं कर सकते। और ये सेवन नाइन एटी थाउजेंड का लेवल टूटेगा तो गाइस अपन डाउन साइड की तरफ प्लान करेंगे, जो कि छोटा सा अपने को टारगेट सपोर्ट तक आएंगे। यहाँ पे ट्रिपल बॉटम भी है, तो याद रखिएगा अगर ये रीटेस्ट लेके तोड़ेगा तो ये अपन डाउन जाएंगे, अदरवाइज़ यहाँ पे अपन डाउन नहीं जाएंगे। अप साइड के लिए अस्सी हज़ार दो सौ का लेवल तोड़ेगा तो ही अपन अप साइड के लिए प्लान करेंगे, अदरवाइज़ हम अप साइड के लिए प्लान नहीं करेंगे। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। Okay guys, thank you.